Hello everyone, welcome to UGC NET GYAN Computer Science. I am Jyoti Budhwar. Today we are discussing regarding HPSC PGT screening as well as KVS PGT Computer Science exams regarding कुछ points discuss करने वाले हैं। उसके साथ ही फुल पेड कोर्स से रिगार्डिंग डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट्स को हैप्पी रिपब्लिक डे भाई। और ये जो 2023 ईयर है आप लोगों का, इसमें आप लोगों को एक जॉब मिल जाने वाली है, because job बहुत सारी है और पढ़ने वाले बच्चे बहुत कम, तो आप लोग अपना फ्यूचर जो है सेट कर सकते हैं 2023। क्लास को स्टार्ट करते हैं। उसके साथ ही अगर ये क्लास पसंद आए then please press the like button and share with your friend. अगर आप चैनल पे न्यू हैं then channel को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि आपको सारी क्लासेस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती है। नोटिफिकेशन के लिए आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले अगर हम बात करें HPSC and KVS PGT computer science exam के बारे में, तो भी KVS की जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे वो ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों की एग्जाम डेट शेड्यूल आ गया है। अभी प्रॉपर ये नहीं है कि PGT computer का पेपर कब होना है, लेकिन एक टाइम फ्रेम आ चुका है कि उस डेट से उस डेट तक आप लोगों का जो है एग्जाम हो जाएगा। तो फेब में आपके आफ्टर 15th of Feb आप लोगों का KVS का एग्जाम हो जाएगा। और जैसा कि HPSC का कभी पहले से देखते आए थे कि फेब के लिए थर्ड और फोर्थ वीक ऑफ फेब बोला था HPSC exam के लिए जो PGT screening का होना है, तो दोनों ही पेपर आपके साइड बाय साइड चलेंगे। होप सो ऐसा हो सकता है HPSC PGT screening का पेपर फेब की बजाय भी मार्च में शेड्यूल हो सकता है, थोड़ा और डिले हो सकता है अप्रैल में, लेकिन मार्च एंड तक या अप्रैल फर्स्ट तक आप लोगों का पेपर जो है हो चुका होगा। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए अगर आपने अभी तक भी पढ़ना शुरू नहीं किया है, अगर आप आज भी ये सोच रहे हैं कि अगर मैं आज से पढ़ूंगा तो क्या एक महीने में कर पाऊंगा, अरे पढ़ने वाले के लिए एक महीना भी बहुत होता है। अगर आपके पास एक टारगेट है, एक जुनून है कि हाँ मुझे पढ़ना है और इस एक महीने में मुझे सब कुछ कवर कर देना है, तो भी आप कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आप लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी, टाइम देना पड़ेगा, डेली पढ़ना पड़ेगा। ठीक है भाई। तो आज की अगर हम बात करें HPSC और KVS के लिए, तो सबसे पहला तो रिपब्लिक डे पे आप लोगों को जो है 26% डिस्काउंट दिया जा रहा है। 26% डिस्काउंट आप अवेल कर सकते हैं यूजिंग this coupon code. इस कूपन कोड को यूज करके आप लोग जो है 26% डिस्काउंट ले सकते हैं। कूपन कोड आपको क्या यूज करना है, JAN20। Coupon code आपको क्या यूज करना है, JAN20। जैन को आप कैपिटल में लिखेंगे, जैन को आप किस में लिखेंगे, कैपिटल में लिखेंगे।
कूपन कोड आपको यूज करना है JAN26। JAN26 अगर आप कूपन कोड यूज करते हैं so you will get 26% discount on HPSC as well as KVS PGT computer science screening exam. तो ये तो थी सबसे पहले आज के लिए लेटेस्ट इंफॉर्मेशन। उसके साथ ही किसी भी स्टूडेंट को ये डिस्काउंट अवेल करने में कोई भी दिक्कत आ रही हो then आप दिए गए फोन नंबर पर कॉल करके पता कर सकते हैं 946772, ठीक है। उसके साथ ही अगर हम बात करें, आप लोगों को रहता है कि मैम कोर्स में आप क्या क्या कराने वाले हो, कोर्स में कितना हो चुका है, कितना रहता है, तो अगर मैं बात करूं कि कौन कौन सी चीजें डन कंप्लीट हो चुकी हैं, कौन कौन सी चीजें अभी अनकम्प्लीट not done, कौन कौन सी चीजें अभी रहती हैं, कौन सी कंप्लीट हो चुकी हैं, तो भाई आप लोगों का जो है 80% सिलेबस, 80+% सिलेबस जो है आप लोगों का कवरअप हो चुका है। 80% प्लस सिलेबस आप लोगों का कवरअप हो चुका है। 20% के अराउंड ही, 20% के अराउंड ही आप लोगों का भी सिलेबस बचा हुआ है, जो कि डे बाय डे हमारी लाइव क्लास में कवर होता है। डेली लाइव क्लास होती है 8 PM पे, डेली लाइव क्लास होती है 8 PM पे। अभी हमारा जो है पाइथन क्लासेस चली हुई है, पाइथन चला हुआ है। पाइथन में आप देख पा रहे होंगे जो हमारी सेकंड यूनिट है computational thinking and programming first part, उसमें जो पाइथन के आपके कंटेंट है उसमें आपका लिस्ट टॉपिक है, लिस्ट टॉपिक है लास्ट पेज के एंड ऑफ the उसमें पैराग्राफ में, तो लिस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। लिस्ट के बाद अभी हमारा बचता है टपल, डिक्शनरी और जो भी हमारे अदर टॉपिक्स हैं वो वाले, ठीक है। तो पाइथन का थोड़ा बहुत पाइथन का सिलेबस रहता है, उससे अलग जो भी हमारी कंप्लीट यूनिट्स हैं, उससे अलग जो भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं वो मोस्टली कवर्ड है। तो पाइथन की जो हमारी यूनिट 3 है, जो कंप्यूटेशनल थिंकिंग एंड प्रोग्रामिंग वाली यूनिट है, वो वाली बची हुई है, प्लस साथ में यूनिट 2 के कुछ पार्ट्स, 2-3 पैराग्राफ आपके टपल, डिक्शनरी और भी अगर कुछ एडिशन है उसमें तो वो बचा हुआ है, प्लस साथ में कुछ जो नई टर्म ऐड हुई थी वो वाली आपकी बची हुई है, DWDM, emerging trends और कुछ SQL की कमांड, कुछ SQL की कमांड, कुछ SQL आपका कंप्लीट है, कुछ SQL की कमांड्स बची हुई हैं और आपके कोड्स बचे हुए हैं, ठीक है। तो ये 3-4 टर्म्स हैं जो कि आपकी बची हुई हैं, बाकी सारा सिलेबस आपका कंप्लीट है। Digital electronics कंप्लीट है, डेटा स्ट्रक्चर कंप्लीट है, एल्गोरिदम कंप्लीट है आपका, software engineering, operating system, computer networking, DBMS, SQL, Python हमारा कॉन्टिन्यूअसली, पाइथन हमारा चला हुआ है, ठीक है, पाइथन अभी कॉन्टिन्यूअसली हमारा चला हुआ है। और इससे अलग TOC, compiler, TOC compiler, basics of computer, basics of computer, तो ये सब हमारा जो है कंप्लीट हो रखा है भाई। ये सभी हमारा सिलेबस कंप्लीट हो रखा है और ये 3-4 टर्म हैं जो कि आपकी रहती हैं, ये भी बहुत जल्द आप लोगों की डे बाय डे कंप्लीट हो जाएंगी। जो सिलेबस का टारगेट है कि कब तक आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाने वाला है, तो जैसा कि मैंने टारगेट सेट किया हुआ है 31 जैन तक आप लोगों का पाइथन वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा, पाइथन वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। Then 7th और 10th of Feb तक, 7th और 10th of Feb तक आप लोगों का जो बाकी बची हुई टर्म्स हैं, जो अदर टर्म्स हमारी सिलेबस में ऐड हुई हैं, जो छोटी छोटी कुछ कुछ टर्म्स हर एक यूनिट में रह रखी हैं, वो वाली कंप्लीट हो जाएंगी। एंड 11th of Feb से लेके, 11th of Feb से लेके, और जैसा कि आपका पेपर जो है 15 के बाद बाद है, 20 के आसपास रहेगा, तो 11th of Feb से लेके 6th of Feb तक हम लोग क्या करने वाले हैं, रिवीजन करने वाले हैं। हम लोग रिवीजन करने वाले हैं। डेली हमारी मैराथन क्लास रहेगी। ये जो रिवीजन करेंगे हम, ये हम मैराथन क्लासेस के थ्रू करेंगे, मैराथन क्लासेस के थ्रू करेंगे। एक एक क्लास में एक एक सब्जेक्ट, एक एक यूनिट हम कंप्लीट करते जाएंगे। होप सो ऐसा रहेगा कि मे बी एक क्लास में कंप्लीट ना हो पाए तो 2 क्लास रखनी पड़ेंगी। तो जितना भी होगा उतना रिवीजन करेंगे। प्लस साथ में आप लोगों को टेस्ट सीरीज लास्ट में जब कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा तो कंप्लीट टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। एप्लीकेशन पर ही कंप्लीट टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड कराई जाएगी according to your exam, according to your exam. उसके साथ ही मैंने आप लोगों को मॉक टेस्ट भी अवेलेबल कराए हुए हैं, मॉक टेस्ट अवेलेबल है। ये मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप लोग पेड स्टूडेंट नहीं भी हैं और आप अपनी एक्यूरेसी देखना चाहते हैं कि आपने उस सब्जेक्ट में कितना कर लिया है, कितना आपको आता है, कितना नहीं आता है, तो ये मॉक टेस्ट दे सकते हैं। एप्लीकेशन का लिंक या वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाने वाला है। तो मॉक टेस्ट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। सब्जेक्ट वाइज मॉक टेस्ट हम कर रहे हैं, जिसमें से आप लोगों का डेटा स्ट्रक्चर प्लस एल्गो का टेस्ट हो चुका है, डेटा स्ट्रक्चर प्लस एल्गो का टेस्ट हो चुका है, Digital electronics का टेस्ट हो चुका है, उसी में आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का नेक्स्ट वीक रहेगा, और ऑपरेटिंग सिस्टम का हो चुका है और कंप्यूटर नेटवर्किंग का हो चुका है। ये 4 टेस्ट अवेलेबल हैं एप्लीकेशन पे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप इन्हें एक्सेस कर सकते हैं, टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। और इस वीक नेक्स्ट जो हमारा टेस्ट रहने वाला है, इस वीक जो है आप लोगों का सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का टेस्ट रहेगा, वो भी आप लोग एक्सेस कर पाएंगे। ठीक है, तो इतना कुछ है। और उसमें भी आप लोगों का जो टोटल अमाउंट है वो 6999 है। और आज के लिए जो ये कूपन कोड आपको बताया गया है, ये जो कूपन कोड आपको बताया है 26% डिस्काउंट, ये कूपन कोड जो है आज अभी से स्टार्ट होके, आज 26 ऑफ जैन है, 26 ऑफ जैन से लेके 27 ऑफ जैन, 27th of Jan till 12 noon, till 12 o'clock तक आप लोगों का जो है ये डिस्काउंट रहने वाला है। उसके बाद फर्दर प्राइस हाई हो जाएंगे। तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है और जो ये सोच रहा है कि हाँ मुझे पढ़ना है और आज से ही मैं पढ़ना शुरू करने वाला हूँ, चाहे पेपर कभी भी हो मुझे आज से पढ़ना है, वही 6 मंथ की वैलिडिटी रहेगी आपकी कोर्स की, 6 मंथ्स का एक्सेस रहेगा। तो आप लोग जो है Jan 26 code को यूज करके आप लोग अपना एक्सेस जो है आज से और अभी से स्टार्ट कर सकते हैं। होप सो ये क्लास आप लोगों को पसंद आई होगी। फर्दर क्लास में किसी भी स्टूडेंट का कहीं पे कोई भी डाउट है then please comment your doubt in comment section. आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए सभी स्टूडेंट इसी तरीके से अपना पढ़ते रहें। Thank you so much, all the very best.